नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सबका New light with Deepak में बहुत बहुत स्वागत है। आज संविधान का भाग तीन हम पढ़ाएंगे आपको, जिसका नाम है मौलिक अधिकार, Fundamental rights. तो संविधान का ये हृदय है। अगर कोई व्यक्ति कहे कि मैंने संविधान पढ़ा है और मौलिक अधिकार को छोड़ करके, तो मैं कह सकता हूं कि वो संविधान पढ़ा ही नहीं है, क्योंकि मौलिक अधिकार ही सबसे महत्वपूर्ण है संविधान का भाग। इसलिए मौलिक अधिकार आप जान जाइए, बाकी पूरा संविधान जानिए या न जानिए। तो मौलिक अधिकार क्या है, क्या होता है मौलिक अधिकार, आखिर इतना मौलिक अधिकार को महत्ता क्यों दी गई है, इसका कारण क्या है? जब आज आप देखेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे, तब आपको पूरी बात समझ में आएगी कि मौलिक अधिकार इतना इम्पोर्टेंट व्यक्ति के लिए और नागरिकों के लिए क्यों है। तो मौलिक अधिकार पर हम चार पांच वीडियो बनाएंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में पूरा कंप्लीट नहीं होगा, क्योंकि थोड़ा सा लंबा चैप्टर है ये। ठीक है, तो आप धीरज रखिएगा और हर वीडियो को स्टेप बाय स्टेप ही देखिएगा, छोड़कर मत देखिएगा। तो Fundamental rights, मौलिक अधिकार, यह हमारे संविधान के भाग तीन में दिया गया है। और अनुच्छेद की बात की जाए तो अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक में वर्णन है। बारह से लेकर के पैंतीस तक में जितने भी अनुच्छेद हैं सब में मौलिक अधिकार से ही संबंधित बातें लिखी गई हैं। अब वो अलग बात है कि अनुच्छेद बारह में राज्य की परिभाषा है, अनुच्छेद तेरह में कुछ और है, चौदह से मुख्य रूप से शुरुआत होती है, लेकिन इस भाग तीन में बारह से पैंतीस तक अनुच्छेद शामिल है। मौलिक अधिकार सबसे पहले इंग्लैंड में अपनाया गया। वहां पे बारह सौ पंद्रह में वहां के एक राजा हुए, तो उन्होंने अपने यहाँ के नागरिकों को कुछ अधिकार दिया कि आप ये ये कर सकते हैं, राज्य आपको इन इन कामों के लिए परेशान नहीं करेगा। तो ये वहाँ का मैग्ना कार्टा माना गया। विश्व का प्रथम मौलिक अधिकार इंग्लैंड के नागरिकों को दिया गया। बाद में इसे अमेरिका में भी अपनाया गया, लेकिन अमेरिका के मूल संविधान में मौलिक अधिकार नहीं था। सत्रह सौ इक्यानवे में इसे जोड़ा गया। भारत की अगर बात करें तो भारत में सबसे पहले उन्नीस सौ सत्रह में कांग्रेस ने इसकी मांग उठाई कि हमारा जो संविधान बने या जितने भी कानून चल रहे हैं उन सब में भारतीयों को मौलिक अधिकार दिया जाए। आगे चल करके गांधी जी ने भी उन्नीस सौ इकतीस में द्वितीय गोलमेज का सम्मेलन हुआ, उसमें ये मांग की थी। उसके पहले मोतीलाल नेहरू ने उन्नीस सौ अट्ठाईस में मांग की थी, एनी बेसेंट ने भी मांग किया था। तो इस तरह से मांग चलती रही भारतीयों द्वारा।
और इसे 1935 के भारत शासन अधिनियम में पहली बार शामिल किया गया। और जब भारत का संविधान बनने लगा, संविधान सभा गठित हुई, तब मौलिक अधिकार के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल और जेबी कृपलानी को एक आयोग के अध्यक्ष के रूप में बनाया गया। और इन लोगों के सुझाव पर, इन लोगों ने जिस तरह से तैयार किया पूरा प्लान, इन लोगों के ही आधार पर संविधान में मौलिक अधिकार को शामिल किया गया। शुरुआत में सात मौलिक अधिकार थे, अब छह मौलिक अधिकार हैं। तो हम विस्तार से चर्चा करेंगे। पहले समझिए, अधिकार यानी कि राइट्स मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। वैसे तो अधिकार बहुत प्रकार के होते हैं, लेकिन आपको समझना है यहाँ पे दो। एक होता है ह्यूमन राइट, एक अभी हमने बात किया फंडामेंटल राइट। ह्यूमन राइट का मतलब मानव अधिकार या मानवाधिकार, और फंडामेंटल राइट मतलब अभी हमने बात कर रहे हैं मूल अधिकार। देखिए इन दोनों में फर्क क्या है। ये व्यापक अर्थ में प्रयोग होता है और यह संकीर्ण अर्थ में प्रयोग होता है। मानवाधिकार का मतलब होता है मानव का अधिकार, वह जन्म ले लिया तो उसका अधिकार है और उसके जो जो अधिकार हैं वो कोई छीन नहीं सकता। अगर व्यक्ति भारत का है तो वहां भी उसका अधिकार है, पाकिस्तान चला जाए वहां भी उसका अधिकार है, इंग्लैंड चला जाए वहां भी। यानी कि मानवाधिकार जो होता है वो किसी देश सीमा से और सरकार से बंधा हुआ नहीं होता। इसका अर्थ व्यापक है। लेकिन मूल अधिकार सीमाओं से बंधा होता है, सरकार से बंधा होता है, संविधान से बंधा होता है। जैसे भारत में जो मौलिक अधिकार हैं वो कुछ मौलिक अधिकार केवल नागरिकों को दिए गए हैं और कुछ मौलिक अधिकार नागरिकों को और व्यक्तियों को दिए गए हैं, यानी सबको दिए गए हैं। लेकिन अब यहाँ भारत का कोई व्यक्ति अमेरिका चला जाए और वो कहे कि जिस प्रकार से मौलिक अधिकार हमें हमारे संविधान ने हम भारत में दिया है वैसे ही यहाँ दिया जाए, तो ये संभव नहीं है। इसलिए यह छोटे अर्थ में प्रयोग होता है, यह राज्य की सीमाओं से और संविधान से बंधा हुआ होता है। किसी दूसरे देश में आप इसका प्रयोग नहीं कर सकते, लेकिन मानवाधिकार का प्रयोग आप हर जगह कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए मूल अधिकार क्या है। मूल अधिकार उस अधिकार को कह सकते हैं जिसके बिना व्यक्ति अपने जीवन को गौरवपूर्ण ढंग से न जी सके। उदाहरण के लिए मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देकर समझाता हूं। जैसे भारत के संविधान में आपको मौलिक अधिकार दिया गया है कि आपको कोई इग्नोर नहीं कर सकता इस बात के लिए कि आप किसी दूसरी कास्ट के हैं या किसी दूसरे धर्म के हैं, जैसे जिसे कि छुआछूत बोलते हैं ना। तो आपको चाहे जितने निम्न जाति के हों, चाहे जिस धर्म मजहब के हों, कोई भी व्यक्ति अगर ये कहता है कि मुझसे दूर हट जाओ, मुझे मत छुओ, तो बताइए आपको कितनी ठेस पहुंचेगी, आपको बहुत बुरा लगेगा। संविधान ने इसकी रोक लगाई है। ये आपका मौलिक अधिकार है कि अगर इस तरह आपकी कोई बेइज्जती करता है तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। अभी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा।
मौलिक अधिकार है आपका कि आप कोई भी काम कर सकते हैं, आप डॉक्टर बन सकते हैं, आप इंजीनियर बन सकते हैं, आप डीएम बन सकते हैं, आप वकील बन सकते हैं, आप कोई व्यापारी बन सकते हैं, जो आपकी मर्जी, ये भी आपका अधिकार है। आपको जीने का अधिकार है कि आपकी कोई जान नहीं ले सकता। अब वो अलग बात है कि आप कोई जुर्म करें तो विधि के विधि बना करके आपको फांसी पर टांग दिया जाए, वो अलग बात है। लेकिन अगर आपने अपने जीवन में गलत काम नहीं किया है, आप सही राह पर चल रहे हैं, तो ये आपका अधिकार है कि विधि भी आपके, आपका प्राण नहीं ले सकती, आपको जीने का अधिकार है। ऐसे अनगिनत अधिकार हमारे संविधान में दिए गए हैं, तो हम सबको बारी-बारी से देखेंगे। यहाँ मैं एक बात और क्लियर करना चाहता हूँ, ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना, परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण तो है ही, आप नोट्स बनाइए क्योंकि परीक्षा में यहाँ से प्रश्न बहुत आते हैं। लेकिन अगर आप अपने ज्ञान के लिए पढ़ रहे हैं ना, तो आपसे समझदार शायद कोई नहीं है। आप सबसे समझदार व्यक्ति हैं अगर आप अपने ज्ञान के लिए इसे पढ़ रहे हैं तो, क्योंकि संविधान अगर जो नहीं जाना तो समझ जाओ कि वो इस दुनिया में, इस भारत में रह करके भी नहीं रह रहा है, वो कुछ नहीं जानता। और अगर अपने मौल, मौलिक अधिकार को जो व्यक्ति न समझ पाए तो वो क्या करेगा? जो अपना अधिकार ही नहीं जानता उस अधिकार के लिए वो लड़ कैसे सकता है? तो पहले तो हम अपना अधिकार जानें, इसलिए जरूरी है कि हम विस्तार से मौलिक अधिकारों को समझें। जिनको पता है मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं, जिनको नहीं पता है मैं उनकी बात कर रहा हूं। तो संविधान में कुल छह मौलिक अधिकार हैं वर्तमान में। अभी बात किए कि कुल सात थे, तो एक कहाँ चला गया, अभी आएगा, हम बताएंगे आपको। तो देखिए, सबसे पहला मौलिक अधिकार है समानता का अधिकार, right to equality, समानता का अधिकार। चौदह से अठारह तक में होती है, यानी कि पांच अनुच्छेदों में, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, समानता का अधिकार। हम एक एक अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सोलह सबको विस्तार से बताएंगे। अभी हम एक बार देख लेते हैं कि हमको इन मौलिक अधिकारों के सेशन में क्या-क्या पढ़ना है। दूसरा आता है स्वतंत्रता का अधिकार, राइट टू फ्रीडम, स्वतंत्रता का अधिकार, और इसकी चर्चा होती है अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक। ठीक, तीसरा आता है शोषण के विरुद्ध अधिकार, और इसकी चर्चा होती है अनुच्छेद तेईस और चौबीस में। दो अनुच्छेदों में शोषण के विरुद्ध अधिकार के बारे में बताया गया है, यानी आप शोषण के शिकार भी नहीं हो सकते। इसी में आप पढ़ेंगे बंधुआ मजदूर, है ना, लोग जबरदस्ती काम कराते थे, शोषित होते थे, इस तरह सब आप यहाँ पढ़ेंगे। चौथे में आता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, यहां समानता का अधिकार है, यहां धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, आप कोई भी धर्म अपना सकते हैं, मान सकते हैं। तो यहाँ भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम आपको बताएंगे अच्छे से। तो इसका जिक्र आता है अनुच्छेद 25 से 28 तक। और पांचवा है शिक्षा एवं संस्कृति संबंधी अधिकार, इसका वर्णन है अनुच्छेद 29 और 30 में। और छठवां आता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, और यह है अनुच्छेद 32 में। ये छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं 14 से लेकर के 32 तक। अब आपके मन में एक प्रश्न उठा होगा तत्काल में कि 30 के बाद डायरेक्ट 32 आ गया, अनुच्छेद 31 कहाँ गया? तो देखिए अनुच्छेद 31 इस समय नहीं है। क्यों नहीं है? शुरू में जब मौलिक अधिकार दिए गए थे तो 7 मौलिक अधिकार थे। छठवां मौलिक अधिकार था संपत्ति का अधिकार, और ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार सातवां अधिकार था। तो छठवां अधिकार यानी कि संपत्ति का अधिकार अब समाप्त कर दिया गया। चौवालीसवां संविधान में संशोधन हुआ 1978 में, जनता पार्टी की सरकार थी उस समय, इन्होंने संशोधन किया और संपत्ति का अधिकार हटा दिया मौलिक अधिकार से, यानी 31 खत्म हो गया। अब संपत्ति का अधिकार है लेकिन लीगल राइट है, वैधानिक अधिकार है, और यह अनुच्छेद 300 क में वर्णित है, तो उसको हम अलग से देखेंगे। तो वर्तमान में छह मौलिक अधिकार हैं। आज हम चर्चा करेंगे समानता का अधिकार, और इसमें दो अनुच्छेद 14 और 15 को पढ़ेंगे। फिर अगले पार्ट में 16, 17 और 18 को पढ़ेंगे। फिर इस तरह से 3-4 वीडियो में यहाँ तक हम पहुंचेंगे। अनुच्छेद 14, right to equality, समानता का अधिकार। अब यहाँ भी देखिए हमने लिख दिया है सभी व्यक्तियों को, सभी व्यक्तियों को ये अधिकार दिया गया है। इसका मतलब ये है कि भारत में अगर कोई विदेशी भी आकर के लीगल रूप में रह रहा है, वीजा पर रह रहा है, या कोई रिफ्यूजी है, भारत ने उसको शरण दे रखी है, वो रह रहा है, या फिर भारत का नागरिक कोई भी भारत में रह रहा है, सबको ये अधिकार भारत का संविधान देता है। किसका अधिकार? Right to equality, समानता का अधिकार। ध्यान रहे कुछ अनुच्छेद केवल और केवल नागरिकों को अधिकार देते हैं। तो केवल नागरिकों को जो अनुच्छेद हैं वो कौन है, यहीं पे हम नोट कर लेते हैं। तो आप भी नोट कर सकते हैं कि केवल नागरिकों के लिए केवल नागरिकों हेतु। अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 16, अनुच्छेद 19, 15, 16, 19, 29 और 30, 1 2 3 4 5, जितने भी अनुच्छेद हैं सब में ये पांच अनुच्छेदों में ऐसी बातें लिखी गई हैं जिसके लिए केवल नागरिकों को अधिकार मिलता है, यानी ये अधिकार भारतीय नागरिकों को मिलता है। इनके अलावा जितने भी अधिकार हैं वह भारतीय नागरिकों के साथ-साथ गैर भारतीयों को भी मिलता है। तो अनुच्छेद 14 इसमें नहीं आता, इसीलिए अनुच्छेद 14 में जो बातें लिखी गई हैं वो सबके लिए है। अब अनुच्छेद 14 में दो बातें लिखी गई हैं अलग-अलग ढंग से। पहली बात लिखी गई है इक्वलिटी बिफोर लॉ, दूसरी बात लिखी गई है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? विधि के समक्ष समानता, इक्वलिटी बिफोर लॉ, विधि के समक्ष समानता, और equal, equal protection of laws यानी विधियों के समान संरक्षण। इसका मतलब क्या है पहले ये समझिए। ये जो विधि के समक्ष समानता है यह इंग्लैंड के संविधान से लिया गया है। मैं आपको पहले ही बताया कि जब भारत का संविधान बन रहा था तो उस समय दुनिया के 60 संविधान सामने रखे थे। उन 60 संविधानों से अच्छी अच्छी बातें ली गई हैं हमारे संविधान में। तो विधि के समक्ष समानता इंग्लैंड के संविधान से है और विधियों के समान संरक्षण का अधिकार ये यूएसए के संविधान से है, यानी अमेरिका के संविधान से लिया गया है। इन दोनों का मतलब क्या है और ये अनुच्छेद 14 में लिखा है, आप समझिए। देखिए, विधि के समक्ष समानता का मतलब होता है कि विधि के सामने यानी कि कानून के सामने हर व्यक्ति समान है। रूल ऑफ लॉ, विधि का शासन, इंग्लैंड के रूल ऑफ लॉ से लिया गया है विधि के समक्ष समानता यानी विधि का शासन। और ध्यान रहे कि भारत के संविधान के मूलभूत ढांचे को संसद नहीं बदल सकती, संसद संशोधन नहीं कर सकती, तो रूल ऑफ लॉ को मूलभूत ढांचा सुप्रीम ने, सुप्रीम कोर्ट ने घोषित किया है। यानी कि विधि का ही यहाँ शासन चलेगा और किसी का शासन चलने वाला नहीं है। तो विधि के ऊपर यहाँ कोई नहीं है, यानी हर व्यक्ति के लिए कानून अगर बनेगा तो सबके लिए समान रहेगा।
यहाँ विधि के समक्ष समानता कहने का असर सिर्फ इतना है कि अगर कोई व्यक्ति गलत काम करता है तो वो अगर गरीब है तो जितनी सजा उसको मिलती है उतनी ही सजा अगर एक अमीर व्यक्ति करता है तो उसको भी मिलनी चाहिए, क्योंकि वह विधि के सामने उस गरीब आदमी के ही समान है, विधि से ऊपर नहीं है। यहाँ कहने का भाव ये है। लेकिन इसे निगेटिव अर्थ में भी देखा जाता है कि हर व्यक्ति के लिए नियम बराबर होना चाहिए। तो अगर जो व्यक्ति स्वस्थ है और एक व्यक्ति आ, मतलब लंगड़ा है, अपाहिज है, और दोनों को समान, दोनों को एक साथ दौड़ा दिया जाए, कहा जाए कि दोनों के लिए नियम बराबर हैं, तब तो यहाँ पे ये ठीक नहीं उतरेगा, क्योंकि जो सही व्यक्ति है वह दौड़ लेगा, जो जिसका पैर खराब है वो नहीं दौड़ पाएगा, तो वहाँ पे ये नियम नहीं लागू होगा। इसीलिए इसीलिए विधियों के समान संरक्षण की बात की गई कि समान परिस्थितियों के अनुसार समान कानून बनाए जाएंगे, हर व्यक्ति के लिए एक ही प्रकार का कानून नहीं होगा। जैसे जो अपाहिज हैं उनके लिए, उनके रहन सहन के लिए, उनको काम करने के लिए अलग नियम बनाया जाएगा, जो स्वस्थ हैं उनके लिए अलग नियम बनाया जाएगा, जो गर्भवती महिलाएं हैं उनके लिए काम करने के लिए अलग नियम बनाया जाएगा, जो बिना गर्भवती महिलाएं हैं उनको काम करने के लिए अलग नियम बनाया जाएगा। एक साथ एक समान कर देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। इसीलिए विधियों के समान संरक्षण, विधि का संरक्षण भी होना चाहिए, यानी कि समय परिस्थिति के अनुसार विधियां होनी चाहिए, एक समान नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ दोनों अलग-अलग बातें लिखी गई हैं, लेकिन तर्क वितर्क यहाँ पे बहुत होता है, लेकिन मुख्य रूप से यहाँ पे कहने का भाव यही है कि विधि के समक्ष समानता का मतलब होता है कि विधि से बड़ा कोई नहीं है, विधि के सामने सब छोटे हैं। कितना भी कोई बड़ा व्यक्ति हो वह छूट नहीं सकता, उसको भी सजा होनी चाहिए अगर एक सामान्य व्यक्ति को हो रही है तो। यहाँ कहने का भाव ये है। आप जब इतिहास पढ़ते होंगे तो बहुत सारी स्मृतियां हैं, उसमें स्पष्ट लिखा हुआ है। देखिए, यहाँ कोई विरोध वाली बात नहीं है, यहाँ मैं ज्ञान की बात बता रहा हूँ। आप अगर नहीं पढ़े होंगे तो इतिहास पढ़िएगा, और जो पढ़े होंगे वो समझ रहे हैं। जो हुआ है उसको झुठला नहीं जा सकता, हम उससे कुछ सीख सकते हैं, है ना, इसलिए हम उस पर चर्चा कर सकते हैं। वहां पे नियम था कि जो छोटे कास्ट का व्यक्ति होगा अर्थात शूद्र, अगर वो कोई जुर्म करता है तो उसको मृत्युदंड दिया जाएगा। अगर कोई उच्च जाति का है वही जुर्म करता है तो उसको मतलब मृत्युदंड नहीं दिया जाएगा, आजीवन कारावास होगी। उससे भी उच्च जाति का अगर कोई है तो उसको कुछ ही साल सजा दे करके छोड़ दिया जाएगा। और सबसे उच्च जाति का है, जिसे आप समझ रहे हैं ब्राह्मण कहते हैं, अगर वो है तो वही जुर्म के लिए, जिस जुर्म के लिए शूद्र को फांसी हो रही है, उसी जुर्म के लिए उनको केवल डांट करके छोड़ दिया जा रहा है। तो इसी, इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए कि भविष्य में ऐसा न हो, हम आज़ाद भारत में रहते हैं, इसलिए विधि के समक्ष समानता की बात की गई कि चाहे जिस कैटेगरी का व्यक्ति हो, ऊंचा हो नीचा हो, जो सामाजिक रूल बनाया गया है उसके हिसाब से ऊंचा नीचा है, ईश्वर ने तो बनाया नहीं है। तो जो ऊंचा नीचा व्यक्ति कहते हैं उनमें भी भले ऊंचा नीचा हो, लेकिन विधि के ऊपर वो नहीं होना चाहिए, सबको बराबर दंड मिलना चाहिए। यहाँ कहने का मतलब ये है। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई। तो अनुच्छेद चौदह होता है कंप्लीट। अब हम चलते हैं अनुच्छेद पंद्रह में। अनुच्छेद पंद्रह में लिखा है धर्म के आधार पर, धर्म आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, prohibition of discrimination on ground of religion etcetera. धर्म आदि के आधार पर विभेद नहीं होना चाहिए, ये कहा गया है अनुच्छेद पंद्रह में। तो देखिए अनुच्छेद पंद्रह थोड़ा सा व्यापक है। अनुच्छेद पंद्रह में कुल पांच उपभाग हैं, यानी अनुच्छेद पंद्रह के आप पांच उप अनुच्छेद कह सकते हैं, पांच उपभाग कह सकते हैं। तो मैं सभी को यहाँ पे लिख रहा हूं, पंद्रह एक, पंद्रह दो, पंद्रह तीन, पंद्रह चार और पंद्रह पाँच। इन पांचों में अलग-अलग बातें लिखी गई हैं, इन पांचों को समझना है। देखिए इन पांचों में ये जो पंद्रह एक और दो है, ये अधिकार है, नागरिकों को दिया गया अधिकार है, केवल नागरिकों को, लिखा है उन्हें केवल नागरिकों को, यानी यहाँ पे विदेशियों को ये अधिकार नहीं प्राप्त है। तो ये अधिकार पंद्रह एक और पंद्रह दो, बाकी ये जो, जो तीनों अनुच्छेद हैं, आर्टिकल हैं, ये इनका अपवाद है, लेकिन सकारात्मक अपवाद है। कैसे अपवाद है अभी हम आपको समझाते हैं। देखिए अनुच्छेद पंद्रह में लिखा है, संविधान आर्डर देता है राज्य को, राज्य को आदेश दिया गया है कि आपको ऐसा काम नहीं करना है, और यहाँ नागरिकों को आदेश दिया गया है कि आपको ऐसा काम नहीं करना है। कैसा काम हम बताते हैं अभी। दरअसल मौलिक अधिकार में जितने भी अनुच्छेद हैं ना, सब में नकारात्मक प्रवृत्ति है, सभी में मना किया गया है कि राज्य ये नहीं कर सकता, राज्य ये नहीं कर सकता, ऐसे सेंटेंस लिखे गए हैं। इसलिए मौलिक अधिकार को नकारात्मक प्रवृत्ति का माना जाता है, उसके सेंटेंस को नकारात्मक प्रवृत्ति माना जाता है। तो राज्य को यह आदेश दिया गया है कि राज्य धर्म, मूल वंश, शब्दों पर ध्यान दीजिएगा, धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान, ये पांच आधार बताया गया है कि राज्य किसी भी व्यक्ति के, किसी भी नागरिक के धर्म, मूल, वंश, जात, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं करेगा, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा। और यहां पर लिखा गया है यही बात कि भारत का कोई भी नागरिक या कोई भी संस्था धर्म, मूल, वंश, जात, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर वो भी प्रतिषेध नहीं करेगी, वो भी भेदभाव नहीं करेगी। तो वही बात दोनों में लिखी गई है। यहाँ राज्य के लिए है, यहाँ नागरिकों के लिए है। तो राज्य का मतलब यहाँ उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान नहीं है। राज्य का मतलब यहाँ सरकार से है। राज्य में वो सभी आते हैं जो सरकारी संस्थाएं हैं, जितने भी सरकारी काम हैं, सरकारी संस्था हैं, इंस्टीट्यूशन हैं, सब राज्य के अंतर्गत आते हैं। तो उदाहरण दे करके आपको समझाता हूं। यहाँ पहले वाले को देखिए, राज्य को आदेश दिया गया है कि धर्म के आधार पर, जैसे मान लीजिए कि राज्य कोई वैकेंसी निकालता है, अब उस, उस वैकेंसी के लिए, उस नौकरी के लिए धर्म के आधार पर रोक नहीं लगा सकता कि आप फला धर्म के हैं इसलिए नहीं भरेंगे फॉर्म, आप फला धर्म के हैं इसलिए नहीं भरेंगे, ये इस धर्म के ही लिए है। तो धर्म के आधार पर मना नहीं कर सकता। मूल वंश के आधार पर, जिसे आप गोत्र कहते हैं लोकल भाषा में, गोत्र के आधार पर नहीं भेदभाव कर सकता। जाति के भी आधार पर नहीं कि आप फला जाति के हो इसलिए ऐसा नहीं कर सकते। और लिंग, आप महिला हो इसलिए ऐसा नहीं कर सकते या पुरुष हो इसलिए ऐसा नहीं कर सकते, ये भी नहीं। और आपका जन्म स्थान फला जगह हुआ है, गड़बड़ जगह हुआ है, वहाँ होता तो अच्छी जगह होता, तो इन सब के आधार पर वो भेदभाव नहीं कर सकता। कौन? राज्य। इतनी बात समझ में आई। अब यहाँ नागरिकों के लिए भी यही कहा गया है। अब नागरिकों का मतलब, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है, वो अपने घर के अंदर स्विमिंग पूल बनाया है, तो अब उसका है ना, उसका व्यक्तिगत है, उसकी प्रॉपर्टी है, वो किसी को अलाउ करे नहाने के लिए या ना करे। अगर वो मना कर देता है तो कोई बात नहीं है, कोई नहीं जाएगा। लेकिन अगर सार्वजनिक है, कोई तालाब है या दुकान है या होटल रेस्टोरेंट है, पार्क है, तो वहां पर कोई मना नहीं कर सकता धर्म, मूल, वंश, जात, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर कि आप यहाँ मत आइए। दुकान भी, कोई प्राइवेट दुकान भी है, मैं, मैं आपको व्यवहारिक रूप में समझाता हूँ। कोई नागरिक अगर दुकान भी रखा है तो उस दुकान में भी अगर उसका दुश्मन भी सौदा लेने के लिए आता है तो वो इस आधार पर मना नहीं कर सकता कि आप दूसरी जाति के हो इसलिए नहीं देंगे, आप फला धर्म को मानते हो इसलिए नहीं देंगे, आप महिला हो इसलिए नहीं देंगे, आप का जन्म दूसरे गांव में हुआ है या वहाँ हुआ है इसलिए नहीं देंगे, ऐसा नहीं कर सकता वो। उसकी व्यक्तिगत दुश्मनी है, मना कर दे क्योंकि उसकी पर्सनल दुकान है, अलग है, लेकिन इसको वो आधार नहीं बना सकता। यहाँ कहने का भाव ये है। अब पंद्रह तीन चार और पाँच में इसी का अपवाद है। अपवाद कैसे है? यहाँ पे लिखा गया है कि राज्य भेदभाव नहीं करेगा, लेकिन यहाँ पर लिखा है कि राज्य सकारात्मक भेदभाव कर सकता है। कैसे? पंद्रह तीन जो कि मूल संविधान में ही था, एक दो तीन ये मूल संविधान में ही था, तो इसमें लिखा गया है कि स्त्रियों एवं बालकों के लिए व्यवस्था, यानी राज्य चाहे तो वो अपने यहाँ स्त्रियों के लिए और बालकों के लिए, उनके उत्थान के लिए प्रबंध कर सकता है। इसी को आधार बनाकर महिला एवं बाल विकास मंत्रालय बना है, महिला आयोग बना है, है कि नहीं? जो आप, आप देखते होंगे प्रसूति काल में अवकाश मिलता है ना, गर्भवती महिलाओं को छुट्टी मिलती है। तो अगर कोई भी, जैसे मान लीजिए दो महिला हैं, ए और बी, ए और बी दो महिलाएं हैं, ये ए जो है वो गर्भवती है और बी गर्भवती नहीं है, ठीक है, दोनों एक ही कंपनी में एक ही जगह काम कर रही हैं। अब इस, ये गर्भवती है, इसका जब प्रसूति काल आएगा तो इसको छुट्टी मिल जाएगी। तो ये जो प्रसूति काल में नहीं है, जो गर्भवती नहीं है, वो इसका विरोध नहीं कर सकती। क्यों नहीं विरोध कर सकती? क्योंकि इसके लिए राज्य ने अलग व्यवस्था की है, क्योंकि इसको पता है कि जब हम भी कभी इस सिचुएशन में आएंगे तो हमको भी छुट्टी मिलेगी, इसको छुट्टी मिलेगी, इसका विरोध कोई पुरुष भी नहीं कर सकता कि आप लिंग के आधार पर इसको विशेष क्यों समझ रहे हैं, छुट्टी दे रहे हैं तो सबको छुट्टी दीजिए, केवल उसी को छुट्टी क्यों दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं कह सकता, भले ये इसका अपवाद है। यहाँ लिखा है ना कि कोई भेदभाव नहीं होगा, यहाँ तो भेदभाव हो रहा है, उसको छुट्टी मिल रही है, इसको छुट्टी नहीं मिल रही है। बालकों के लिए भी अलग व्यवस्था है, तो यहाँ भी तो भेदभाव हो रहा है लिंग के आधार पर, स्त्रियों को लिंग के आधार पर भेदभाव हो रहा है, लेकिन ये भेदभाव इनके विकास के लिए है, उत्थान के लिए है और सकारात्मक है। इसमें जिसको नहीं भी मिल रहा है वो भी विरोध नहीं कर सकता। तो ये सकारात्मक भेदभाव राज्य कर सकता है, ऐसा अनुच्छेद तीन में लिखा है। अब अनुच्छेद चार और अनुच्छेद पांच, मतलब पंद्रह चार और पंद्रह पांच मूल संविधान में नहीं थे, ये बहुत बाद में जोड़े गए हैं। पंद्रह चार उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ा गया है और पंद्रह पाँच दो हजार पाँच में जोड़ा गया है। समझिए, उन्नीस सौ इक्यावन में ही जोड़ दिया गया, ये दो हज़ार पाँच में। ये इसके लिए पहला संविधान संशोधन हुआ था, पहला संविधान संशोधन।
और इसके लिए तिरानबेवां संविधान संशोधन था। कभी परीक्षा में पूछा जाता है कि अनुच्छेद पंद्रह पाँच को किस संविधान संशोधन के थ्रू जोड़ा गया है, तो उन्नीस तिरानवे के। पंद्रह चार को पहले संविधान, पहला संविधान संशोधन में केवल यही नहीं जोड़ा गया है, और बहुत सारे काम हुए हैं, उनमें से एक काम ये भी था। तो आखिर क्यों जोड़ा गया और शुरू में ये क्यों नहीं था, बाद में क्यों जोड़ा गया, प्रश्न तो ये उठता है। और आखिर इसमें क्या लिखा है ये समझिए। घटना मद्रास राज्य की है। वहां पे शैक्षणिक संस्थानों में एडमिशन के लिए प्रदर्शन हुआ, क्योंकि कुछ महिलाओं को वहां पे प्रवेश नहीं मिल पा रहा था, वो उस मेरिट को फाइट नहीं कर पा रही थी। और कुछ सामाजिक और आर्थिक, सॉरी, सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े व्यक्ति भी मेरिट नहीं पा पा रहे थे। बताया ना कि समानता का अधिकार है। तो जैसे मान लीजिए मेरिट अगर बन रही है कि सौ में जो नब्बे नंबर लाएगा उसी का एडमिशन होगा शैक्षणिक संस्थानों में, तो जिनका बैकग्राउंड अच्छा है पहले से ही, खूब पढ़े लिखे घर में हैं और सामाजिक प्रतिष्ठा भी उनकी अच्छी है और खूब पढ़े लिखे भी घर से हैं, तो यकीनन उनका पर, अ, मतलब उनकी पढ़ाई लिखाई अच्छी हुई तो वो एंट्रेंस निकाल लेंगे, नब्बे नंबर पा जाएंगे। लेकिन महिलाओं की स्थिति गड़बड़ थी, उनको शिक्षा का उतना महत्व नहीं दिया जाता था, तो इस, माने बच्चियों को उतना केयर नहीं किया जाता था, तो वो उस मेरिट को क्रॉस नहीं कर पाती थी। और जो सामाजिक रूप से पिछड़े थे, जो एस सी एस टी के लोग थे, वो उनका बैकग्राउंड वैसे ही बहुत कमज़ोर था, तो वो उस मेरिट को वो नहीं पा पा रहे थे। तो वहाँ पे एक आंदोलन हुआ और फिर उस आंदोलन के बाद पहला संविधान में संशोधन हुआ और ये लिखा गया कि शैक्षणिक संस्थानों में, मैं पंद्रह चार की बात कर रहा हूँ, शैक्षणिक संस्थानों में महिलाओं के लिए, सामाजिक रूप से पिछड़े यानी कि ओबीसी के लिए और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण होना चाहिए। यानी कि शैक्षणिक संस्थानों में आरक्षण की व्यवस्था अनुच्छेद पंद्रह चार के तहत दी गई है। आप देखते होंगे विश्वविद्यालय में ना अलग मेरिट बनती है, एस सी एस टी की, महिला की अलग मेरिट बनती है। तो ये इसी को आधार बनाया गया है, क्योंकि ये बात संविधान में लिखी गई है कि सामाजिक रूप से और शैक्षणिक रूप से जो व्यक्ति पिछड़ा है, राज्य उसके लिए अपने यहाँ आरक्षण की व्यवस्था कर सकती है। तो इसको आधार बना करके आरक्षण दिया जाता है। अब अनुच्छेद पंद्रह पाँच में आते हैं। बात वही यहाँ भी लिखी गई है, लेकिन यहाँ पे ये लिखा गया है कि उच्च शैक्षणिक संस्थानों में और निजी शैक्षणिक संस्थानों में भी महिलाओं के लिए, अनुसूचित जातियों के लिए और ओबीसी के लिए, अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था होनी चाहिए। तो यहाँ पे शैक्षणिक संस्थान, छोटे शैक्षणिक संस्थान की व्यवस्था थी, लेकिन यहाँ पर बड़े शैक्षणिक जैसे कि इंजीनियरिंग कॉलेजों में एडमिशन की बात हो, M B B S, M D, इस तरह की जो पढ़ाई जहाँ होती है मेडिकल कॉलेजों में, वहाँ पे आरक्षण की व्यवस्था एस सी एस टी के लिए, ओ बी सी के लिए, महिला के लिए की गई है यहाँ पे। तो निजी शैक्षणिक संस्थानों में भी आरक्षण हो, ये संविधान के किस अनुच्छेद में है? पंद्रह पाँच में। और शैक्षणिक संस्थानों में आरक्षण की व्यवस्था हो, यह किस में है? अनुच्छेद पंद्रह चार में। तो आज हम लोगों ने अनुच्छेद पंद्रह को देखा पूरा और अनुच्छेद चौदह को देखा। अब अगले वीडियो में सोलह, सत्रह और अठारह तीनों को एक साथ देखेंगे। तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता, इसलिए मैं आज यहीं पे इसको छोड़ रहा हूँ। आपको कैसा लगा, समझ में आया कि नहीं, अपना सुझाव जरूर दीजिएगा। और अगर मैं थोड़ा फास्ट समझा रहा हूँ तो इस पर भी कमेंट करिएगा, बहुत स्लो पढ़ा रहा हूँ तो इस पर भी कमेंट करिएगा। और आप और उदाहरण दे करके समझना चाहते हैं और उदाहरण के माध्यम से समझना चाहते हैं, क्या कम समझ में आ रहा है, इसको भी कमेंट करिएगा, तो मैं उसका सुधार करूंगा अगले वीडियो से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।